फर्ज कीजिए कि अगर आपके पास आपका ये कस्टमर का डेटा है जिसमें उनके एड्रेस लाइन आइटम्स मेंशन्ड है, हमें उनको एक लेटर भेजना है, उस लेटर पे जो एड्रेस आएगा वो एक ही लाइन में होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मैं कुछ ऐसी बात कर रहा हूँ जिसके थ्रू हम Excel में इन सारे कॉलम्स की डेटा को ज्वाइन कर कर सिर्फ सिंगल सेल के अंदर पुट कर सके। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग ऐसे कुछ Excel के फंक्शंस की बात करने वाले हैं जिससे हम बहुत सा टेक्स्ट एक ही जगह ज्वाइन कर पाएंगे। मैं हूं Lokesh Lalwani and welcome to my YouTube channel Learn With Lokesh Lalwani. तो दोस्तों सबसे पहला जो फंक्शन हम लोग यूज करने वाले हैं वो है Concatenate. ये बहुत सालों से हमारे पास है जिसके थ्रू हम बहुत सा टेक्स्ट ज्वाइन कर पाएंगे। तो मैं स्टार्ट करता हूं इक्वल टू Concatenate. ये देखिए मेरे पास आ गया। जैसे ये हाईलाइट हुआ मैंने टैब प्रेस किया। देखिए दोस्तों फॉर्मूला राइटिंग की जहां तक बात है, अगर आपको इसको इन डेप्थ समझना है तो मेरे एक दूसरे वीडियो को आप देख सकते हैं जिसके थ्रू आप बहुत इजीली इस पार्ट को समझ पाएंगे। आई बटन पे आप देख रहे हैं उस पर क्लिक करके उस पर जा सकते हैं। उसके बाद अगर आप वीडियो देखेंगे तो बहुत ईजी आपके लिए हो जाएगा। तो इसमें जो सिंटेक्स क्या है, इसके अंदर जो आर्ग्यूमेंट्स आप देख रहे हैं वो है text one, text two, text three, मतलब जो भी टेक्स्ट आपको ज्वाइन करना है आप उसको देते चले जाएंगे। जैसे इस केस में अगर मुझे इसको सिलेक्शन देना है तो ये मेरा पहला टेक्स्ट हो गया, कॉमा, नेचुरली मुझे इसके अंदर स्पेस डालना पड़ेगा इन दोनों के बीच में, तो मैं कॉमा करके डबल कोट्स डालता हूं जो कि इन्वर्टेड कॉमा भी हम लोग बोलते हैं, स्पेस कॉमा डबल कोट्स। तो मैं चाहता हूं कि 893 आए, उसके बाद स्पेस हो, कॉमा हो, उसके बाद पॉकेट वन लिखा है, तो कॉमा करके मैं इसका सिलेक्शन देता हूं, comma again double quotes space comma double quotes comma again third item का मैंने सिलेक्शन दे दिया। तो इस तरह से मैंने फॉर्मूला मुझे कंप्लीट करना है। तो दोस्तों फॉर्मूला मैंने कंप्लीट कर लिया है। जैसे ही मैं एंटर प्रेस करता हूं तो ये एक ही लाइन में ज्वाइन हो जाएगा। इसको मैं कॉपी करके जब मैं पेस्ट करता हूं नीचे तो मेरे पास सारे आंसर्स आ जाएंगे। बट आपने देखा कि ये प्रोसीजर थोड़ा सा लेंदी था। मैं प्रेस कर रहा हूं कंट्रोल जेड अंडू करने के लिए। इसका दूसरा तरीका हम ये कर सकते हैं कि इसको एक रेंज का सिलेक्शन दे सकते हैं। पर दोस्तों प्रॉब्लम Concatenate function में क्या है कि ये रेंज को एक्सेप्ट नहीं करता। अगर मैं इसको इस तरह से सिलेक्शन देता हूं दोस्तों, ब्रैकेट क्लोज एंटर, तो देखिए यहां पर मेरे पास वैल्यू एरर आ गई है। तो रेंज के केस में दोस्तों ये काम नहीं करता, इंडिविजुअली हमें सिलेक्शन देना पड़ेगा जो कि एक बहुत लेंदी वे बन जाता है। तो दूसरा तरीका हमारे पास है एंड, जो कि एम्परसेंड कहलाता है। इसका हम यूज कैसे करेंगे, जैसे हमने Concatenate का किया है सिमिलरली हमें इसका यूज करना है। इक्वल टू पहला part and double quotes space comma double quotes and second part. तो आप समझ गए दोस्तों, इस तरह से मुझे इसको एक कनेक्टर के रूप में यूज करना पड़ेगा। तो दोस्तों फॉर्मूला मैंने लिख लिया है, जैसे मैं एंटर प्रेस करता हूं ये भी ज्वाइन कर लेगा। बट अगेन आपने देखा कि ये बहुत ही लेंदी प्रोसीजर है फॉर्मूला लिखने का।
अगेन थर्ड जो हमारे पास ऑप्शन आता है वो एक नया फंक्शन Excel में इंट्रोड्यूस हुआ है concat. Concat function Excel 2016 से ही अवेलेबल है और उसमें भी तभी अवेलेबल होगा अगर आपके पास Office 365 का सब्सक्रिप्शन होगा। क्योंकि मैं Excel 2019 यूज कर रहा हूं तो इसके अंदर बाय डिफॉल्ट ये फंक्शन आता है। तो देखिए कितना खूबसूरती से हम इसमें काम कर सकते हैं। अगर मैं यूज करता हूं Concat तो देखिए मैंने इसको सिलेक्शन दिया और इसमें टेक्स्ट एक एक करके देने की जरूरत नहीं है। अगर मैं इसमें पूरी रेंज एक बार में दे देता हूं दोस्तों, देखिए मैंने ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर, तो उसने उसको एक ही बार में ज्वाइन कर लिया। बट दोस्तों प्रॉब्लम यहां पर यह है कि इसमें कोई स्पेसेस नहीं आए हैं, ये एक साथ ज्वाइन हो गया है। तो इसके लिए सबसे बेस्ट फंक्शन जो हम लोग यूज करने वाले हैं वो है TextJoin. जी हाँ, जो मैंने पहले बताया था कि 2016 में अवेलेबल है, लेकिन उसके लिए आपके पास Office 365 का सब्सक्रिप्शन होना चाहिए। TextJoin function के लिए भी ये माननीय है, आपके पास 2016 के साथ साथ 365 का सब्सक्रिप्शन हो जाना चाहिए या 2019 वाला वर्जन होना चाहिए। बट दोस्तों देखिए कैसे काम करता है। मैं लिखता हूँ TextJoin, देखिए यहाँ पर मेरे पास आ गया है। अगर आप सिंटेक्स देखते हैं तो पहला आर्ग्यूमेंट है डीलिमिटर। डीलिमिटर मतलब आपको बीच में क्या पुट करना है, जैसे कि मुझे स्पेस और कॉमा पुट करना है तो मैं लिखता हूं double quotes space comma double quotes, ये मेरा हो गया डीलिमिटर। कॉमा इग्नोर आपको ब्लैंक सेल्स करने हैं या नहीं करने, जनरली हमें इग्नोर करने होते हैं, इसीलिए लिस्ट में पहला ऑप्शन ट्रू जो कि कहता है इग्नोर एम्प्टी सेल, क्या आप उनको नज़रअंदाज करना चाहते हैं, तो मैं उनको नज़रअंदाज करना चाहूँगा यहाँ पर, तो मैं ट्रू को सिलेक्शन दे देता हूँ टैब प्रेस करके, कॉमा उसके बाद मैं यहाँ पर एक रेंज को सिलेक्शन दे देता हूँ। ये देखिए मैंने रेंज को सिलेक्शन दिया, ब्रैकेट क्लोज, एंटर, तो देखिए इसके अंदर एक ही बार में पूरी रेंज बन चुकी है और सारे के सारे स्पेसेस और कॉमास जुड़ चुके हैं। मैं आपको इसको एक्सपेंड करके दिखाता हूं। तो देखिए जो इस केस में बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है वो है TextJoin. दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए, लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि नेक्स्ट वीडियो मैं किस टॉपिक पे बनाऊं। बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। टेक केयर दोस्तों, बाय बाय।